साथियों, अब यदि आप प्लॉट खरीद रहे हैं तो 2024 में सावधान हो जाइए। भले ही प्लॉट का दाखिल खारिज है, प्लॉट बिल्कुल सही लग रहा है, फिर भी आप उसे मत खरीदिए। क्यों नहीं खरीदिए, चलिए मैं आपको विद प्रूफ के बता रहा हूँ। साथियों, मान लीजिए आप एक प्लॉट खरीदने गए, ठीक है, ये यहाँ पे देखिए खतौनी मैंने दिखाई है, यहाँ पे कृथुआ करेल जनपद मैनपुरी, ठीक है, गाटा संख्या 317, कितना रकबा है 450। मान लीजिए आप प्लॉट खरीद रहे हैं, आपने देखा 317 चार लोगों के नाम है, राकेश, रमाकांत, अजीत, विनीत, चार लोगों के नाम। आपने खतौनी देखी, भाई इनके तो नाम है, इनके नाम दाखिल खारिज भी है, खतौनी बिल्कुल सही है, ठीक है, मत खरीदिए, क्योंकि अब देखिए कितनी बड़ी धोखाधड़ी मैं आपको बता रहा हूँ। साथियों ये देखिए यहाँ पर इन्होंने रजिस्ट्री कर दी है, ठीक है, यहाँ पे देखिए फर्द में इनका ही नाम चढ़ा है, खतौनी पे इनका नाम आ रहा है, लेकिन साथियों ये जमीन उन्होंने बेच दी है। अब देखिए यहाँ पे नीचे पक्षकार का नाम श्री राकेश चंद्र पुत्र श्री रामदास राम बहादुर, श्री रमाकांत पुत्र श्री राम बहादुर, अजीत कुमार उर्फ अनिल पुत्र श्री राम बहादुर, श्री विनीत कुमार उर्फ रामलाल पुत्र श्री राम बहादुर, किसे बेच दिए? सुनील कुमार को। अगर आप ये खतौनी देखकर जमीन खरीद लेते हैं, आपने दाखिल खारिज देखा, भाई इनका दाखिल खारिज है, चलो मैं खरीद लेता हूँ, मत खरीदिए बिल्कुल भी। ये देखिए कि ऐसा तो नहीं इन्होंने रजिस्ट्री कर दी हो और जिसने रजिस्ट्री करवाई हो, जिसने खरीदा हो, उसने दाखिल खारिज नहीं करवाया, इसलिए इनका नाम नहीं कटा खतौनी पे। साथियों कहने का मतलब मेरा है, बहुत ज़्यादा फ्रॉड धोखाधड़ी होती है, डबल रजिस्ट्री आप चेक कर लें, वरना पूरी ज़िंदगी की कमाई डूब जाएगी। आप एक सबसे महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको और दे दूं कि यदि साथियों आप उत्तर प्रदेश में कोई ज़मीन खरीद रहे हैं, प्लॉट खरीद रहे हैं, ठीक है, और आप खतौनी चेक करवाना चाहते हैं, रजिस्ट्री चेक करवाना चाहते हैं कि डबल रजिस्ट्री तो नहीं, खतौनी सही है कि नहीं, ठीक है, उसका नाम है कि नहीं, कितना अंश है, तो आप मेरे द्वारा करवा सकते हैं, या कोई सलाह लेना चाहते हैं ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में साथियों हमारा मिल जाएगा। मेरे कहने का मतलब साथियों ये है कि आजकल आप प्लॉट खरीदने जा रहे हैं, वहाँ पे तमाम धोखाधड़ी होती है, तमाम चीज़ें देखिए। खतौनी आप देखिए, खतौनी में उनका नाम दाखिल खारिज है तो आप बिल्कुल संतुष्ट मत होइए कि ये ज़मीन सही हो सकती है, हो सकता है उन्होंने उस बीच रजिस्ट्री कर दी हो, उसने दाखिल खारिज नहीं करवाया हो, इसलिए ये पता कीजिए कि ये रजिस्ट्री ऑफिस में डबल रजिस्ट्री तो नहीं हुई है, ठीक है, या मेरे द्वारा भी ये पता करवा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ये देखिए कि ज़मीन ट्रांसफरेबल राइट वाली है कि नॉन ट्रांसफरेबल राइट वाली है। इसके बाद आप देखिए साथियों की ज़मीन जो है क्षेत्रफल से अधिक तो नहीं बेच दी गई है। इसके बाद आप ज़मीन का नक्शा देखिए, और इसी के साथ साथियों आपको देखना है लोन खतौनी में, ठीक है, ये सारी चीज़ें और आदेश देखिए, कोई रस्ती का, कोई बंटवारा का आदेश तो नहीं, कोई केस तो नहीं चल रहा, कोई रोक तो नहीं लगी है। तो साथियों इस प्रकार से आप ज़मीन खरीदिए। अगर मान लीजिए आपने थोड़ी भी लापरवाही की तो आप अपनी ज़िंदगी का जो भी कमाई से खरीदने जा रहे हो ज़मीन, आप पूरी कमाई जो है वो बिल्कुल बेकार चली जाएगी आपको। मैंने आपके विद एग्जाम्पल दिया है साथियों, ठीक है, धन्यवाद।